महिंद्रा इसकॉर्पियो पेट्रोल में कैसे परफॉर्म करती है क्योंकि जो मेरे पास यह गाड़ी है इसका टॉप बेरियंट है जडेटल और इसमें आटोमेट्रिक ट्रांसमेशन लगा हुआ है 203 PS की शक्ती देता है और 300 Nm का टॉर्क निकलता है कापी धमाकेदार है और यह इंजिन कितना प्रभावशाली है खास करके जब आप किसी घाट सेक्शन में इसे ड्राइब कर रहे होते हैं तो इस पूरे वीडियो में यही दिखाने वाला हूँ कि घाट सेक्शन में एक ऐसे परफॉर्म करता है और जो मेरे सामने घाट है जिसमें चलाने जा रहा हूँ यह MB वैली के तरफ जब जाते हैं लो नावला से आगे बढ़ते हैं तो वहाँ पर पढ़ता है और शुरुबात करते हैं ब्रेकिंग से तो ब्रेकिंग बाइट्स ना चारों पईयों पर डिस्क जो मिलते हैं बहुत अच्छे से अपना काम कर देते हैं ट्रेबल सस्पेंशन काफी अच्छा है जिसके वज़े से थोड़ी और इस्टिबिलिटी मिल जाती है और हाई स्पीड कॉर्डरिंग में कंपनी बोलती है कि इसका कोई जबाब नहीं है तो एक कार जैसे मतलब जिस तो ओर टेकिंग कर लेते हैं यह रहा ओर टेकिंग आ गया और आवाज सुन सकते हैं तो मतलब भटाक से इसमें आपको सारी चीज़े मिल जाती है बहुत मज़ेदार तरीके से यह अपना काम कर रही है और मुझे इसकॉर्पियो एक ध्यान रखिए कभी इसे इसकॉर्पिय कि आपको जितनी भी आपने महेंदा आप तक चलाई है उससे भी बहतर लगे अगर मैं यहाँ पर जिक्र करूँ एक स्यूगी सेवें डबलो से भी बहतर लगे तो आप चौकि एगा मत क्योंकि चलाने में मुझे इससे बहुत ज्यादा मजार है तो अभी एक छोटा सा हाड की चड़ाई है आगे काफे कुछ तो वहाँ पर अच्छे से समझ पाएंगे इस गारी को और आपको बता पाएंगे कि किस तरीके से ये परफॉर्म करने वाली है जब आप ऐसे रास्तों पर इसे लेके निकलेंगे तो इसका जो करेक्टर है डाइबिंग करेक्टर है काफी अच्छा मदब कमांडिंग पोजिशन में बैठ कर आप एक स्यूभी वाले फील में एक जो होता है जिस सेडान कार चलती है उसके जैसा जब आपको परफॉर्मेंस पीले तो आप समझ चाहिए कि आपके पास एक अच्छी गारी है क्योंकि बॉडी रोल मुझे बहु बहुत अच्छे से बन पड़ा है और महिंद्रा से मुझे कुछ ऐसी ही उम्मीद थी तो थोड़े से और रास्ते भी आएंगे तो महां पर मैं इसको चला कि आपको बता पाऊंगा कि किस तरीके से इसमें आप इंजॉय कर सकते हैं इससे और आगे बढ़ते हुए थोड़ा अच्छे से जब बारिश शुरू होती है ना महाराष्ट्रा में तो यह सेक्षन बहुत बिजी हो जाता है क्योंकि लोग यहां पर पिक्निक बनाने बहुत आते हैं और यहां पर और टेकिंग असान नहीं होता है अगर आप पहाड़ों में है तो आपको और टेकिंग करनी देख दो आफ चाहिए जब तक आगे का रास्ता आ को ख्लयर नहीं है मुझे नहीं दिख रहा है तो मैं भी नहीं कर रहा हूं अगर एक बार देख रहे हैं तो यह थोड़ा सा मुझे अपरोच कर सकता हूँ और अप रोज क्रते-करते में हैं । अगर ओर टेकिंग की आप पर्या कॉर्णिंग तो इसकी एबिलेटी मैं अच्छे से चेकर सचता हूं तो अभी बहुत जाता इस भी नहीं रखे थी तो चिपक के यह आराम से निकल गी मैं तो अपने लेन से कहीं भी नहीं बटकी है यह चोटे से और उपर अभी जो पार्ट आ रहा है वहाँ पर काफी चढ़ाई है तो वहाँ पर अच्छे से मैं बता पाऊंगा कि किस तरीके से यह परफॉर्म करती है और किस तरह से चढ़ाई पूरा कर पाती है कहीं पर कोई लेग आता है या नहीं आता है और साथ में भी एक चीवर बदा दो शिप्टिंग इसकी कैसी है तो शिप्टिंग में आपको कहीं भी लेग नहीं आने वाला है तो चड़ाई के दौरान देख सकते हैं आपकी जब आप खास करके ट्रैफिक में चड़ाई कर रहे होंगे तब भी आपको दिकत नहीं आने वाली है और जिस तरीके से आपको कहीं कि मैं अभी जहां से चल रहा हूँ यहां पर पूरी की पूरी जो साड़क है गिली है तो बैट सरफेस से मैं आप पहाड बरागे निकलने कोशिश कर रहा हूँ और खास करके बहुत ज़्यादा ट्रैफिक लगा हुआ है तो यहां पर कहीं से यह नहीं लगता कि भी आप फस गया मैं या मैं आप राटक गया हूँ बीच में गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी तो प्रसाइसली मतलब और सबसे अच्छी बात है पेट्रोल की कि एक आवाज भी नहीं आती मतलब आपके केबिन में कोई भी आवाज नहीं आ रही है और आप इसके सहारे आगे बढ़ते जा रहे हैं तो अगर मैं यह वाला रास्ता थोड़ा सा क्लियर होता है तो कुछ चीजे और आपको बता पाऊंगा क्योंकि ट्रैफिक बहुत ज़्यादा यहां लगा हुआ है मैंने उमीद नहीं कि क्योंकि अमूमन यह रास्ता मुझे खाली मिलता है और अग्र आप MBBaili आते हैं इन रास्तों से परिचित है तो आप यहां पर बड़े अच्छे से आप गाडियों और ठेस्ट करते हैं तो अच्छे से टेस्ट करसके हैं कि पूदा बनता है जैसे तो आपकी गाड़ी लेन में चिपकी रहती है जब आप इसमें से जाओगे तो आपको पता चलेगा और आटोमेटिक का फायदा क्या होता है यह भी आपको यहां से समझ में आ जाएगा ठुट्टे ठुट्टे रास्ते और बढ़ते हुए हम और यह स्कॉर्पिव है थोड़ी सी एक कॉलरिंग करने की बड़ी इच्छा है और यह अप्रोच कर लिया है टूला से मेंने य। य causal घ्राइब तो जिसके जिकर कर रहा था किकर आब फास्ट कर्ण्रींग करेंगे तो क्या यह बोडी रोल बहुत जय्यादा दिखााएगी सतर हुऑ बहुत ज़ादा नहीं दिखा रहे क्यों कि जितनी उची मुषी ते उसलिहाब से बहुत कम बड़ पहाड पर जो मैं जिक्र करना चाह रहा था वह आपको समझ में आ गया होगा और पहाडी रास्तों पर यह आपको जवाब खास करके मनाली के तरफ जाएंगे ले-लदाग जाएंगे इससे और आपके वास अगर 4x4 होगी तो इस पर सोने पर सुहागा हो जाएगा तो इस कोड़ी रोल के नाम बें बहुत कुछ मिलता है लेकिन लोगों ने उसे ही इमोशन के तोर पर एकसेप्ट करके रखा हुआ है किसी को कभी कोई शिकायत नहीं रही और यहां पर अब मैं जब इसे चला रहा हूं तो एक नई गाड़ी है नया प्रोड़क्ट है नया प्लेट अच्छा है और सबसे इची बात है क्योंकि चारोपी ओ पर आपको डिस्क मिल जाते हैं और डिस्क के सहारे फाइदा यह होता है कि जब आप सट्टेन ब्रिकिंग करते हैं तो आप बहुत कम डिस्टिंस लेकरे हो जाते हैं तो मुझे पहारी रास्ते पर पर सिर्फ ने ही बात रखनी थी जो कि मैंने रख दी है और एक छोटा सा गढ़ाया बटे गारी बिचलित नहीं रही मैंने उम्मीद नहीं की थी क्योंकि एक हलका सा तूटा हुआ रास्ते में लेप्ट एंड को एक पैच था नजर नहीं आया तेकिन वहां पर किस तरीके से इसका जो मतलब अब ट्राइबल की बात किते हैं सस्पेंशन ट्राइबल की वह एकजाइक परिवासित हुआ है अगर में शूट कर पता तो दिखाता आपको कि किस तरीके से उसने अपना काम किया है तो पहारी रास्ते से फिलहाल मैं इतना ही बोलना चाह रहा था और बताना चाह रहा था अब आपको पता चल गया होगा कि पहारी रास्तों पर किस तरीके से यह पाम कर सकती है तो ऐसे खुले रास्तों पर आपको चंता करने की कोई जूरूरत नहीं है और यह स्कॉर्पियो आपको काफी मज़ेदार लगेगी